Congratulation, your loan is approved. यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे अकाउंट में पैसे आ चुके हैं, जिसका एसएमएस भी मेरे को रिसीव हो चुका है। नमस्कार दोस्तों, real banking यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं hdfcbank के creditcard लोन के बारे में। creditcard के ऊपर कैसे हमें लोन मिल सकता है हमारी क्रेडिट लिमिट बिना ब्लॉक किए। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हमें hdfcbank की वेबसाइट पे जाना होगा। यहाँ पे हमें एक लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे नेट बैंकिंग का ऑप्शन हुआ, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और वेट करेंगे। यहाँ पे आपको अपनी कस्टमर आईडी डालना है और फिर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड लिखना है, फिर this is my secure ID के ऊपर क्लिक कर देना है और फिर लॉगिन करना है। जैसे ही दोस्तों हम hdfcbank की इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन कर जाते हैं तो यहाँ पे हमारे सामने एक प्री अप्रूव ऑफर आ जाता है। आप यहाँ पे देखें तो लिखा है get a pre approve 1.2 lakh rupees loan in your account in 10 second. जहाँ पे दोस्तों केवल 10 सेकंड लिखा है, हकीकत में एक ही सेकंड में आपके अकाउंट में पैसे आ जाते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, xpress loan on your credit card, processing fees आपको 499 लगेगी। जो भी होगी प्रोसेसिंग फ़ी आपको यहाँ पे शो कर दी जाएगी। अगर यहाँ पे आपको ऑफर नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफर वाला सेक्शन आएगा, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है और वेट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो हमारे प्री अप्रूव ऑफर यहाँ पे मिल चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, फिर आपको नीचे भी देखने को मिल सकता है और नीचे बहुत सारा ऑफर, जो भी आपके ऊपर ऑफर होगा वो सारे के सारे यहाँ पे आ जाएंगे। और दोस्तों साथ ही साथ में यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, प्रोसेसिंग फीस के ऊपर आपका जीएसटी अलग से लगता है। काफ़ी लोगों को ये पता नहीं होगा, काफ़ी लोगों को ये लगता है कि हमारी जो फर्स्ट ईएमआई है वो काफ़ी बड़ी क्यों है। उसका दोस्तों कारण यही होता है कि आपकी प्रोसेसिंग फीस लगती है, उसके ऊपर जीएसटी ऐड ऑन होके आता है। तो दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर लिखना है। उसके बाद में हमारे जो creditcard है उसके लास्ट 4 डिजिट होने वाले हैं वो हमें यहाँ पे लिखने हैं। उसके बाद में हमें व्यू लोन एलिजिबिलिटी के ऊपर क्लिक करना है, ओटीपी आएगा, ओटीपी सबमिट करना है। जैसे ही दोस्तों हम ओटीपी सबमिट करते हैं तो यहाँ पे हमारे सामने लिखा आएगा चूज लोन अमाउंट। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा नाम आ चुका है पंकज पुरोहित, मेरा कितना एलिजिबल है वो अमाउंट यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे दोस्तों मेरा creditcard नंबर आ चुका है, due to privacy issue I hide it. यहाँ पे आप देख सकते हैं रिक्वायर्ड अमाउंट आपको जितनी भी चाहिए आप मिनिमम कर सकते हैं या फिर मैक्सिमम जो भी होगी आप यहाँ पे जा सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैक्सिमम अमाउंट है 1,20,000, मैं इसको चाहूँ तो मिनिमम कर सकता हूँ, 30,000 तक ले जा सकता हूँ और जितनी मेरी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से एडजस्ट कर सकता हूँ। उसके बाद है लोन पीरियड, यहाँ पे आप कितने टाइम के लिए लोन लेना चाहते हैं, 12 महीने के लिए लेना चाहते हैं, 24 महीनों के लिए लेना चाहते हैं, 36 के लिए, 48 के लिए और 60 के लिए, आप जो भी चाहते हैं वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद में यहाँ पे आपकी टोटल ईएमआई आ जाएगी, पर मंथ आपको कितना ईएमआई पे करना होगा वो एग्जैक्ट अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा। और आपकी जो प्रोसेसिंग फीस है उसके साथ जीएसटी एड ऑन होता है, वो आपको फर्स्ट, अ, जो भी आपकी ईएमआई होती है उसी के साथ प्रोसेसिंग फी लग के आती है। आपको कितना इंटरेस्ट रेट देना होगा वो यहाँ पे मेंशन है। जैसे ही दोस्तों हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे पर एनम हमें कितना इंटरेस्ट रेट जाने वाला है वो यहाँ पे मेंशन है। फिर हमारा यहाँ पे कितना हम ले रहे हैं वो मेंशन है। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं I agree लिखा है, जो की स्टेटमेंट है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और नीचे वाला जो टर्म एंड कंडीशन है इसको भी हमें सिलेक्ट करना है। परंतु जैसे हम पहले वाले के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये हमें एक दूसरे पेज पे रिडायरेक्ट करेगा, जहां से हमें इनकी जो की स्टेटमेंट है वो रीड करने होंगे, फिर एग्री होगा।
जैसे हम I agree वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते थे वहां पे हमारा ये इंटरेस्टेड वाला ऑप्शन खुल चुका है और यहाँ पे हमें I agree वाला ऑप्शन नीचे देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको डालना होगा। ओटीपी डालने के बाद में यहाँ पे लिखा आ चुका है congratulation your loan is approved. फिर यहाँ पे आपका लोन का जो रेफरेंस नंबर होगा वो यहाँ पे लिखा होगा और आपके जिस अकाउंट में आया है वो अकाउंट नंबर यहाँ पे मेंशन होगा। दोनों ही चीजें मैंने हाइड कर रखी है ड्यू टू प्राइवेसी इश्यू। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे अकाउंट में पैसे आ चुके हैं जिसका एसएमएस भी मेरे को रिसीव हो चुका है। और यहाँ पे मैंने क्या कर रखा था, जब मैं प्रोसेस कर रहा था मैंने सारे स्क्रीनशॉट लेके रखे थे, वही स्क्रीनशॉट मैंने आपको यहाँ पे वापस दिखा दिए ताकि आपको समझने में आसानी हो। अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करूंगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इसलिए प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें। video dekhne ke liye aapka बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।